नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Vedanta सीरीज के नाइन्थ क्लास में। हम लोगों ने पिछली बार चर्चा की थी उपासना योग की। आज हम उससे कुछ और आगे बढ़ने का प्रयास करेंगे। मनुष्य के जीवन का अंतिम लक्ष्य है मोक्ष, एटर्नल ब्लिस और किसी भी प्रकार के फियर से मुक्ति। इस साध्य की प्राप्ति के लिए साधक जो प्रयास करता है उसी को साधना कहते हैं। साधना के लिए मंत्र शास्त्र है, यंत्र वर्णाश्रम व्यवस्था, तंत्र वर्णाश्रम व्यवस्था और सोलह संस्कार हैं। यंत्र स्वयं मनुष्य है। यंत्र में कर्मयोग मनुष्य को अपनी साधना के लिए करना चाहिए, उपासना योग मनुष्य को अपनी साधना के लिए करना चाहिए। और आज हम बात करने वाले हैं राज योग की। राजयोग ये नाम स्वामी विवेकानंद ने दिया क्योंकि जब उन्होंने पतंजलि के योग सूत्र को पूरा पढ़ा तो उन्हें यह महसूस हुआ कि वास्तव में ये सभी प्रकार के योगों का सार माना जा सकता है। It carries principles and practices for spiritual living and ability to achieve our objectives. इसीलिए इसे राज योग कहते हैं। राज मीन्स हाईएस्ट, राजा के समान, हाईएस्ट प्रिंसिपल्स एंड प्रैक्टिसेस। तो इसमें न केवल प्रिंसिपल्स हैं, इसमें वो प्रैक्टिसेस भी हैं। आप क्या करें कि आप अपने आप को रियलाइज कर पाएं और जो चौथा पुरुषार्थ है मोक्ष तक पहुंच पाएं। योग शब्द का अर्थ है इंटीग्रेशन, जोड़ देना मन वचन और कर्मों को, जैसा हमने उपासना योग में भी देखा था। यहां भी बात यही है। पतंजलि योग सूत्र में पतंजलि कहते हैं चित्तस्य वृत्ति निरोधः। योग चित्त की, मन की वृत्तियों को रोकने का नाम है। जब आपका मन शांत होता है, जैसा गीता कहती है समत्वम योग उच्यते, समत्व ही योग है। तो जब तक हमारा थॉट प्रोसेस ठीक नहीं होगा तब तक हमारी लाइफ की जर्नी प्रारंभ नहीं हो सकती। नहीं, अन्यथा हम बार-बार जीवन में परेशान होते रहेंगे, क्योंकि हमारे थॉट्स, जैसे हमने पिछली क्लास में बात की, हमारे थॉट्स ही फीलिंग्स को बनाते हैं, फीलिंग्स ही वर्ड्स को जनरेट करती हैं, वर्ड्स एक्शन को बनाते हैं, एक्शंस हैबिट्स बनते हैं, हैबिट्स कैरेक्टर बनती है और कैरेक्टर ही destiny बनती है। सो कहानी थॉट्स से ही शुरू होती है। तो योग का अर्थ है चित्त की वृत्तियों को रोक देना, मॉडिफिकेशंस ऑफ माइंड, मन की जो लहरें हैं उसको रोक पाना, मन को शांत करना। शास्त्र कहते हैं कि जो मन है वो एक बंदर की तरह है। अब बंदर आप देखते हैं कितना चंचल होता है। मन एक बंदर है जिसने शराब पी ली है, सुरापान कर लिया है। अब आप सोचिए कितना उछल कूद मचाएगा। उसने न केवल शराब पी ली है, सुरापान किया है, उसको एक बिच्छू ने भी काट लिया है, इतना उछलता है। और न केवल बिच्छू ने ही काट लिया है, उसमें एक प्रेतात्मा भी आ गई है। अब आप कल्पना कर सकते हैं, इतना फ्लक्चुएटिंग जो होता है उसको मन कहा जाता है। सो इस मन को शांत कर पाना ही, नेपोलियन कहा करते थे, मेरा दिमाग मुझे एक ऐसे कबर्ड की तरह दिखता है जिसमें मैं ऐसा टेबल, ऐसा कबर्ड जिसकी मैं एक ड्रॉस खोलता हूं, उस पर विचार करता हूं, फिर उसे बंद करके मैं दूसरी ड्रॉस खोल लेता हूं, फिर मैं उस पर विचार करता हूं, उसे बंद करके मैं तीसरी ड्रॉर खोल लेता हूं। तो कई लोगों में ये क्षमता होती है कि मन के अलग-अलग सेक्शंस को ड्रॉस की तरह बंद करके कुछ और सोचने लगे, पर कई लोगों में क्षमता नहीं होती। अगर वो ऑफिस से परेशान है तो ऑफिस की ड्रॉज ऑफिस में बंद करके घर नहीं आ पाएंगे, वो घर पे ऑफिस की परेशानी लाएंगे। अगर वो घर में किसी बात से परेशान है तो दिन भर ऑफिस में भी उनका मन वहीं लगा रहेगा। वो अपने मन को कंपार्टमेंटलाइज करके स्टेबल नहीं कर पाते। तो आज हम इसी पे चर्चा करने वाले हैं कि इस मन को स्टेबलाइज करके, कंपार्टमेंटलाइज करके स्टेबल कैसे किया जाए, क्योंकि पांच स्टेट्स ऑफ माइंड शास्त्र बताते हैं, पतंजलि योग सूत्र बताता है। पतंजलि योग सूत्र स्वयं महर्षि पतंजलि द्वारा लिखा गया सूत्र है जो मन को स्थिर करने की कला सिखाता है, इसीलिए इसे पतंजलि योग सूत्र कहा जाता है। इसके लेखक स्वयं महर्षि पतंजलि हैं। और जैसे हमने बताया यह सूत्र है, सिंगल लाइनर। तो पांच मन की अवस्थाओं के बारे में पतंजलि बताते हैं। पहली इज क्षिप्त। आप अपने आप को ध्यान में रख के सुनते जाइए। क्षिप्त is restless, destructive, बहुत तेज गुस्सा आता है ऐसे लोगों को, चीजें तोड़ देंगे, बात बात पे नाराज हो जाएंगे, गुस्सा बिल्कुल नाक पे रखा है इनका, एंड इनका गुस्सा डिस्ट्रक्टिव है, ये फट जाएंगे एकदम से गुस्से में। These people are called क्षिप्त।
अनदर इज कॉल्ड विक्षिप्त। विक्षिप्त मींस डिस्ट्रैक्टेड। ये डिस्टर्ब, ये डिस्ट्रक्टिव तो नहीं है पर डिस्ट्रैक्टेड है। ये हमेशा ऐसे नाराज नहीं रहेंगे, गुस्सा इनकी मूल प्रवृत्ति नहीं रहेगी, पर एक कभी भी गुस्सा हो सकता है। और जब इनको गुस्सा आएगा तो फिर इनके जैसा खतरनाक कोई व्यक्ति नहीं। यह है विक्षिप्त, अनस्टडी, जो फ्लक्चुएटिंग है। आप खुद के लिए एक अच्छा टर्म ढूंढ लीजिए जिससे आप खुद को ज्यादा जोड़ पा रहे हैं। तो क्षिप्त डिस्ट्रक्टिव, जिसका मन जब भंग होता है तो डिस्ट्रक्टिव हो जाता है वो व्यक्ति। जिसके प्रति उसको नाराजगी है उसको तबाह करने का सोचने लगता है, बदले की भावना से प्रेरित, क्षिप्त। विक्षिप्त कभी-कभी डिस्ट्रैक्टेड हो जाता है, और जब डिस्ट्रैक्टेड होता है तब बिल्कुल restless होता है, अनस्टडी हो जाता है। तीसरा इसको और मूढ़। मूढ़ मतलब डल और डिप्रेस्ड। जब परेशान होते हैं दे विड्रॉ देमसेल्फ, ज्यादा किसी से बात नहीं करते, डिस्ट्रक्टिव नहीं होते ये, ये चुपचाप हो जाते हैं, ये डल हो जाते हैं। डल एंड डिप्रेस्ड इज मूढ़। नेक्स्ट इज एकाग्र। एकाग्र मतलब devoted to a subject, focused. ये वो लोग हैं, मान लीजिए परेशान भी है किसी चीज से तो भी बैठ के पढ़ाई कर पाएंगे, ऑफिस में अपना मन भी लगा पाएंगे। ऐसे लोगों को दूसरे लोग अक्सर सेल्फिश कहने लगते हैं, इनको तो कोई फर्क ही नहीं पड़ता। एकाग्र, ये मन को एकाग्र कर लेते हैं, पर जैसे ही वो काम खत्म हुआ फिर से ये डिस्टर्ब हो जाते हैं। पर इनकी एकाग्रता ये लंबे समय तक रख पाते हैं। अगर एकाग्रता कम समय की है तो यही लोग विक्षिप्त कहलाएंगे, पर अगर एकाग्रता लंबे समय तक ये रख सकते हैं तो ये एकाग्र हो गए। ये तुलनात्मक ज्यादा बैलेंस्ड होते हैं। और पांचवा इज निरुद्ध। एकाग्र में तो व्यक्ति एकाग्र जब तक रहेगा तब तक उसका मन शांत रहेगा। निरुद्ध में मन पूरे समय शांत रहता है। ये जो भारत सरकार एग्जाम लेती है पायलट की, क्यों ऐसा होता है? इस एग्जाम में आपको अटेम्प्ट नहीं मिलते, एक बार आप फेल हो गए तो मौका नहीं मिलता फिर से एग्जाम देने का, जो फाइटर पायलट्स होते हैं। क्योंकि जब आप मैक टू की स्पीड पे एक विमान उड़ा रहे हो, स्पीड ऑफ साउंड से भी डबल स्पीड पे आप जा रहे हैं, और आपके दिमाग में चल रहा है कि यार आपका स्पाउस से झगड़ा हो गया, आपके दिमाग में कोई प्रॉपर्टी विवाद चल रहा है, जितनी देर आप उस विवाद पे सोचेंगे पता नहीं कितने सैकड़ों किलोमीटर आपका विमान आगे निकल जाएगा। आपके विमान को हानि पहुंच सकती है, आपको स्वयं को हानि पहुंच सकती है। इसीलिए उनको ऐसे लोग चाहिए फाइटर पायलट्स की तरह जो एकाग्रचित या निरुद्ध मन को रख सकते हैं।
यही लोग अपने काम को फोकस करके कर पाएंगे। सो ये पांच स्टेट्स ऑफ माइंड होती हैं और ये फ्लक्चुएटिंग होती है। सो अब राजयोग वो प्रिंसिपल्स और प्रैक्टिसेस हैं जिनसे हम बाकी चारों को निरुद्ध पे लेके जा सके, क्षिप्त, विक्षिप्त, मूढ़ और एकाग्र को निरुद्ध बना सके। निरुद्ध का मतलब stable, disciplined, the best state of mind is निरुद्ध। सब तरफ से आपने अपने आप को हटा लिया, निरुद्ध स्टेट ऑफ माइंड। यही स्टेट ऑफ माइंड में आप जो करेंगे वो सब फलित होने लगेगा। आप एग्जाम की तैयारी करेंगे, आप बहुत अच्छा स्कोर करेंगे। रिलेशनशिप में आप अपना सौ परसेंट दे पाएंगे। जिसका भी स्टेट ऑफ माइंड निरुद्ध रहता है वो हमेशा शांत रहता है, लोग उस पर ट्रस्ट कर पाते हैं, वो प्रिडिक्टेबल होता है। तो अब पतंजलि योग सूत्र ने स्टेप बाय स्टेप, पतंजलि योग सूत्र को ही राजयोग कहा जाता है, नाम स्वामी विवेकानंद ने दिया। इसमें एट स्टेप्स बताए गए हैं जिससे एक व्यक्ति क्षिप्त से एकाग्र तक पहुंच सकता है। आपका दिमाग कितना ही फ्लक्चुएटिंग हो, आप ये आठ काम कीजिए और आप वहां पहुंच जाएंगे। तो ये आठ प्रिंसिपल्स को कहा जाता है एट लिम्स, एट स्टेप्स। तो पहला स्टेप कहा जाता है यम, दूसरे को कहा जाता है नियम, तीसरे को कहा जाता है आसन, चौथे को कहा जाता है Pranayama, पांचवें को कहा जाता है Pratyahara, छठे को कहा जाता है Dharna, सातवें को कहा जाता है ध्यान और आठवें को कहा जाता है समाधि। ये एट स्टेप्स आप चढ़ के जाइए तो क्षिप्त से निरुद्ध तक पहुंच जाएंगे। और निरुद्ध स्टेट ऑफ माइंड का व्यक्ति जो करता है उसमें सफल होता है। वो रिश्ता हो, नौकरी हो, एग्जाम हो या फिर साधना ही क्यों ना हो, मोक्ष की इच्छा ही क्यों ना हो। तो अब हम एक एक स्टेप्स को लेंगे। इन स्टेप्स को लेते समय यह ध्यान रखिएगा कि जैसे ही आप यम से समाधि की तरफ चलेंगे, यम पहली है, समाधि आठवीं है, आप एक्सटर्नल ओरिएंटेशन से इंटरनल ओरिएंटेशन की तरफ शिफ्ट होते चले जाएंगे। जैसे जैसे आप यम से समाधि की तरफ पर चलेंगे, आप अफर्टफुलनेस से अफर्टलेसनेस की तरफ शिफ्ट होते चले जाएंगे। जैसे जैसे आप यम से समाधि की तरफ बढ़ेंगे, आप कर्म योग से उपासना योग की तरफ शिफ्ट होते चले जाएंगे। जिन्होंने पिछली क्लासेस ज्वाइन की है उन्हें समझ में आएगा। जैसे जैसे आप यम से समाधि की तरफ शिफ्ट होंगे, आप बॉडी से सोल की तरफ शिफ्ट होने लगेंगे। तो धीरे धीरे it's a gradual internal journey, वो आपको सुनते हुए भी समझ में आना चालू होगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला स्टेप, इसको कहा गया यम। यम मीन्स प्रोहिबिट, क्या नहीं करना है। तो बहुत स्पष्ट रूप से कहा गया ये पाँच काम मत कीजिए तो मन शांत रहेगा। अब हम वो पाँचों काम आपको बताते जा रहे हैं। खुद से ये प्रश्न पूछिए और आपको एक कागज पेन अगर आपके पास हो तो दस में से उत्तर देते चले जाइए और क्लैरिटी होती चली जाएगी। बाद में जोड़ लीजिएगा, आपको पता पड़ जाएगा आप कितने तैयार हैं। चलिए, यम में पहली चीज अहिंसा। अहिंसा का अर्थ क्या है? अहिंसा का मतलब यह है किसी को भी किसी भी प्रकार का दुख ना देना। Cause, never cause pain to anybody. अब ये तीन प्रकार की होती है अहिंसा, मन से, वचनों से और कर्मों से। खुद से पूछिए, ये प्रश्न सुनिए। मैं कभी भी ऐसे शब्द नहीं बोलता कि किसी को पेन हो सुन के। यदि हां तो आप तैयार हैं, ना तो आप तैयार नहीं हैं। दूसरा, मैं कभी भी ऐसे एक्शन नहीं लेता जो किसी दूसरे को दर्द दे। तीसरा, मैं कहीं भी ऐसे विचार भी नहीं लाता कि अगर कोई दूसरा सुनेगा तो उसे दुख होगा। मन, वचन, कर्म की अहिंसा। अगर आप विचार में भी किसी के लिए बुरा सोच रहे हैं, किसी को दर्द देने की विचार है, तो यह हिंसा है। अहिंसा का दूसरा पहलू, मन, वचन और कर्म से खुद को भी दर्द नहीं देना। कई लोग दूसरों को तो नहीं देते पर वो खुद को दर्द देने में जबरदस्त मास्टर होते हैं। हमारे एक परिचित हैं, उनका जो उनके हस्बैंड हैं वो लोग अलग-अलग हो गए, they don't live together, legally divorce हो गया। अब वो हस्बैंड अभी भी उन्हें मेल लिखते हैं। अब जब वो मेल लिखते हैं तो महिला उस मेल को खोल के पढ़ती है और उससे उन्हें दर्द होता है, क्योंकि वो हस्बैंड जो एक्स हस्बैंड थे वो काफी गलत लिखते हैं, खराब लिखते हैं, अब्यूज करते हैं। तो अब ये क्या है, जब वो हमसे पूछते हैं तो हम उनको पूछते हैं आपको मेल खोलने का कहता कौन है? आपको अच्छे से पता है उस मेल में कुछ अच्छा नहीं होगा, पर फिर भी आप में एंजाइटी होती है। You open the mail, you read the mail, you feel bad about it. What is this causing pain to yourself? So there are many people, उनको पता है कि वो मैं देखूँगा, वो मैं सोचूँगा या वो मैं करूँगा तो मुझे दर्द होगा, तो भी वो देखेंगे, सोचेंगे और उन्हें दर्द होगा। जैसे होता है एक FOMO, fear of missing out. सारे दोस्त पिकनिक पे गए हैं, मैं बाय चांस छूट गया, अब मुझे पता है अगर मैं उसका फेसबुक अकाउंट देखूँगा कि उन्होंने कितनी मस्ती करी तो मुझे खराब लगेगा, फिर भी मैं एक नहीं सारे दोस्तों का फेसबुक अकाउंट देखूँगा and I feel so bad. What you are doing this? So there are many people who are exceptionally good in causing pain to themselves, thought में भी, एक्शन में भी और वर्ड्स में भी। तो ये लोग हिंसक लोग हैं। अगर आप खुद को भी पेन दे रहे हैं तो आप हिंसक हैं, पहला। दूसरा, सत्य। सत्य, ट्रूथ।
हमने पिछली क्लास में भी बात की थी, सत्यम उपासना योग का भी एक पिलर है। ट्रुथ का मतलब है वही कहें जो आप सोचते हैं और वही करें जो आपने कहा है। जब आपके मन वचन कर्म एक होते हैं तो इट इज कॉल्ड आप ट्रुथ वर्दी है, ट्रस्ट वर्दी है। हर व्यक्ति ऐसा रिश्ता चाहता है, हर व्यक्ति ऐसा लीडर चाहता है, हर व्यक्ति ऐसा बॉस चाहता है जो वो कहे जो वो कह रहा है, करे जो वो कह रहा है। आप खुद से पूछिए, क्या आप मन वचन कर्म में एक हैं? अगर हां तो ये दूसरे पैरामीटर पे आप सटीक हैं। अब चलिए उल्टा देखते हैं। चलो आप दूसरे के प्रति तो आप बिल्कुल ट्रस्टवर्दी हैं, ऑनेस्ट हैं, खुद के प्रति आप ऑनेस्ट हैं क्या? आपने शाम को अलार्म लगाया कि सुबह चार बजे उठ के योग साधना शुरू करेंगे, और चार बजे उस मोबाइल में एक बटन होता है जिसको कहते हैं हिंदी में मक्कारी का बटन, इंग्लिश में उसका नाम है स्नूज। तो आपने उस, उस स्नूज बटन को दबा दिया। अब आपने क्या किया, अपने साथ किया गया प्रॉमिस नहीं निभाया। इसका मतलब आपके मन वचन कर्म एक नहीं रहे, आप खुद के प्रति ट्रुथ नहीं रख पाए। तो इससे क्या होगा, जो व्यक्ति बार-बार खुद के प्रति ट्रुथ नहीं रख पाता, उसे जो समस्या होती है उसी को लोकल भाषा में कहा था, कहा जाता है कॉन्फिडेंस खत्म हो गया मेरा लाइफ। क्या होता है कॉन्फिडेंस खत्म होना? मुझमें सर कॉन्फिडेंस नहीं है। क्या होता है कॉन्फिडेंस? मैं सोचता तो बहुत हूं पर कर कुछ नहीं पाता। ये ट्रुथ खुद के प्रति रखिए, यदि कह दिया है तो फिर कर जाइए, ये मस्ट है। अगले पे हम आए, खुद के प्रति भी दूसरों के प्रति भी। दूसरों को प्रति रखेंगे सम्मान पाएंगे दूसरों का, खुद के प्रति रखेंगे आत्मविश्वास पाएंगे। तीसरा, अस्तेय, नॉन stealing. अस्तेय का मतलब नॉन stealing. आप कभी भी अपनी पावर का मिसयूज नहीं करते। किसी रिश्ते में आप पावरफुल हैं तो भी मन वचन कर्म से उसका मिसयूज नहीं करते। किसी पद में आप पावरफुल हैं तो भी आप उसका कभी मिसयूज नहीं करते। यह हुआ अस्तेय। अस्तेय का एक और मतलब है, जो वस्तु मेरी नहीं है मैं उसको ब्लेम या क्लेम नहीं करता। मैं जो वस्तु मेरी नहीं है उस पे क्लेम नहीं करता, यह भी अस्तेय है। तो आप देखिए, कहीं नौकरी में तो आप ऐसा नहीं कर रहे, कहीं जीवन में तो आप ऐसा नहीं कर रहे। अगर ये कर रहे हैं तो इससे आपका मन हमेशा व्यथित रहेगा और योग साधना आपसे नहीं होने वाली। नेक्स्ट इज ब्रह्मचर्य।
अपने विचारों में, कर्मों में और शब्दों में पवित्र रहना। पवित्र विचार, पवित्र शब्द और पवित्र कर्म। पवित्रता की क्या परिभाषा है? पवित्रता की परिभाषा यह है कि यदि उस चीज को ऑल इंडिया रेडियो पे अनाउंस कर दिया जाए तो आपको शर्मिंदगी नहीं होगी, वो विचार जो आपके मन में है। तो इसको ब्रह्मचर्य कहा जाता है। नेक्स्ट is अपरिग्रह। अपरिग्रह का मतलब किसी से फेवर्स नहीं लेना। जब आप बहुत ज्यादा फेवर लेते हैं दूसरों से तो फेवर आपको चुकाने पड़ेंगे, आज नहीं तो कल। मेजॉरिटी ऑफ द चीजें दुनिया में बिना अपेक्षा के नहीं दी जाती। कोई आपको एक फूल भी देता है तो आपको उसका भी प्रत्युत्तर चुकाना पड़ता है। इटली में कहावत है, मुफ्त में मिली हुई चीजें खरीदी हुई चीज से महँगी पड़ती हैं। आपको किसी ने एक फूल दिया, बदले में आपको शादी करके पूरा जीवन चुकाना पड़ सकता है उससे। तो इसीलिए कभी भी आप किसी से कुछ लेंगे आपको चुकाना पड़ेगा, और चूँकि जब आपको चुकाना पड़ता है तो मन में व्यथाएँ उठती है। कई ऐसे सीनियर होते हैं, बॉसेस होते हैं जो सबॉर्डिनेट से खूब सारे फेवर ले लेते हैं, तो फिर क्या होती है, उनकी कमांड कमजोर हो जाती है, सबॉर्डिनेट सुनेगा नहीं क्योंकि फेवर रखे हुए हैं। नेवर टेक फेवर्स, वो चुकाने पड़ते हैं। ठीक, अगला अपरिग्रह का मतलब यह है, जितनी आवश्यकता हो उससे ज्यादा वस्तुएँ इकट्ठी ना करना। याद कीजिए पुरुषार्थ के सेशन में, अर्थ में हमने बताया था, हम तैयारी करते हैं इंस्ट्रूमेंट्स ऑफ सिक्योरिटी, और फिर उन सिक्योरिटी के इंस्ट्रूमेंट्स की भी सिक्योरिटी। तो हम इतनी ज्यादा चीजें अपने पास इकट्ठी कर लेते हैं और उन सब की सुरक्षा करने में हमारा पूरा जीवन खत्म हो जाता है। अपरिग्रह, बहुत ज्यादा चीजें इकट्ठी ना करना। स्वामी विवेकानंद कहते थे, जब भी कुछ खरीदने जाओ तो खुद से पूछो, हालाँकि वो स्वामी थे तो उनके लिए ये बात बिल्कुल निश्चित तौर पे सही होगी, पर शायद गृहस्थ अपने हिसाब से इस बात का अर्थ निकाल पाएँगे। जब भी खरीदने जाएँ खुद से पूछो, पहला क्या ये अनिवार्य है, और दूसरा क्या ये सबसे सस्ता चीज है जो मैं ले सकता हूं, ताकि मुझे ज्यादा माथा पच्ची ना करना पड़े, कम से कम रिसोर्सेज में मेरा जीवन चल जाए। अपरिग्रह, तो ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो यम में अवॉइड क्या-क्या करना है, हिंसा अवॉइड करनी है, असत्य अवॉइड करना है, stealing अवॉइड करनी है, परिग्रह अवॉइड करना है, और ब्रह्मचर्य के रास्ते पे ना चलना अवॉइड करना है। अब आप आए नियम। नियम मतलब आपको पाँच चीजें फॉलो भी करनी है। पहला, शौच। शौच का मतलब होता है purity. Purity दो तरह की, शरीर की, रोज नहाइए, अपने आप को साफ सुथरा रखिए, There is a principle in police में पढ़ाया जाता है, it is called broken window theory. आप गूगल कीजिएगा बाद में। ब्रोकन विंडो थ्योरी क्या है? पुलिस के अधिकारियों को सिखाया जाता है कि ऐसा न्यूयॉर्क में रिसर्च की गई कि मान लीजिए एक गली है, कॉलोनी है, जहां एक खिड़की फूटी हुई है, तो फूटी हुई खिड़की इस बात का प्रतीक है कि इस मकान में या तो कोई रहता नहीं है, या जो रहता है उसे परवाह नहीं है, या फिर एक खिड़की और तोड़ी जा सकती है, या फिर यहां चोरी भी की जा सकती है। तो जब एक जगह एक खिड़की ब्रोक होती है तो धीरे धीरे दूसरी होती है, तीसरी होती है, और ये रिसर्च से करके पता लगाया गया कि धीरे धीरे उस क्षेत्र में क्राइम बढ़ जाता है। That's why it is called broken window theory. साफ सफाई ना होने से लोगों के मन में वैसे ही विचार आते हैं और क्राइम बढ़ने लगते हैं। इसी कारण ग्राफिटी शुरू हुई, दीवारों पे सुंदर सुंदर पेंट। आज देखिए पूरे भारत में दीवारों पे पेंट होता है, ताकि कहां की दीवारों पे पेंट, बिल्कुल म्यूनिसिपैलिटी कॉमन दीवारों को पेंट करती है ताकि सुंदर लगे, देख के आपके मन में अच्छे विचार आए। तो शौच फिजिकल भी और मानसिक भी। फिजिकल शौच प्रॉपर नहाना, प्रॉपर अपने आप को व्यवस्थित रखना, और मानसिक शौच इज इल थॉट्स हमारे मन में ना आने देना, ना इल वर्ड्स हमें बोलना है। तो शौच मानसिक और शारीरिक बोध। Next is Santosh. Santosh is ability to appreciate what you have and strive for better. खुद से पूछिए क्या आप में वो क्षमता है कि आप रोज उठ के सच में परमात्मा का धन्यवाद देते हैं कि मुझे कितना कुछ दिया है। आप हमेशा धन्यवाद देते हैं। कबीरदास कहते थे, नथनी दी यार ने तुझे तेरे बिलवड ने नथनी दी, नोज रिंग, नथनी दी यार ने ताहे सुमरती सौ बार। तो कांच में खुद को देख के सौ बार अपने बिलेवड को याद करती है। नथनी दी यार ने ताहे सुमरती सौ बार, नाक दी करतार ने ताहे दिया बिसार। जिसने नाक दी कभी कभी उसे भी याद कर लेना चाहिए। सो gratitude is संतोष। तप, तप तीन तरह का। अगला इज तपस। तपस तीन तरह का। तप मतलब तापना, फायर में खुद को तापना, मन वचन और कर्म का तपस। वाक तपस कम से कम बोलिए, अन्य अत्यधिक आवश्यकता हो तो ही बोलिए। मन का तपस, मन में कोई नेगेटिव विचार ना आए। एक दिन आप मन का व्रत रख के देखिए, आपको आनंद आएगा। आज मान के चलिए कि आज मेरा सोमवार है और आज दिन भर मैं एक कोई भी ऐसा थॉट मन में नहीं लाऊंगा जो उचित ना हो, जो पवित्र ना हो।
फिर देखिए आपको पता पड़ेगा कितनी बार ऐसे थॉट आते हैं। और क्या कीजिए, जैसे ही वो विचार आए और आपको याद आ जाए आज सोमवार है, आज ऐसा नहीं सोचना है, हाथ उठाइए और खुद को एक लगाइए। ये जो फिजिकल ट्रीटमेंट है for the self, it will work. धीरे धीरे आपके ऐसे विचार आने कम हो जाएंगे। बहुत सारे सन्यासी ये करते हैं। So give yourself a pact कि अगर आपने गलत सोचा, मन, वचन और कर्म। कर्मों का तपस क्या, जिसको लोग व्रत में कहते हैं। व्रत का मतलब शरीर को एक दिन आप थोड़ा ब्रेक दीजिए। फलाहार करने का मतलब यह नहीं है कि हम सारी चीजें जितना रूटीन में हो उससे ज्यादा लोग व्रत के दिन खाते हैं। व्रत के दिन ऐसी ऐसी डिशेस बनाते हैं, इतने सारे इन्वेंशंस होते हैं। व्रत का तात्पर्य यह है, शरीर का व्रत, कि अपने शरीर को थोड़ा स्पेस दीजिए ताकि बॉडी खुद को मेंटेन कर सके। ये पांच काम हमें करने हैं। Last is, fourth is Swadhyay. शास्त्र पढ़िए, read some good books. Every month एक किताब पढ़िए, you will always be inspired in life, it is must. Next is Ishwar Pranidhan, surrender to the God. और जितने लोगों की सेवा कर सकते हैं उतने लोगों की सेवा करें। ये दस काम हमें करने हैं। अगर कोई व्यक्ति ये दस काम करता है तो अपने आप उसके मन के फ्लक्चुएशन कम हो जाएंगे। अब जो बचेंगे फ्लक्चुएशन उनको अब हम आगे बताने वाले हैं। कई लोग, जैसे स्वामी सर्वप्रियानंदा कहते हैं कि कई लोग कोशिश करते हैं कि वो यम नियम के बारे में नहीं जानना चाहते, वो सीधे Pranayama सीखना चाहते हैं। तो अगर आप सोचें कि यम नियम को छोड़ दें, ये तो रूटीन है, तो मॉरल साइंस है। अगर आप इसको छोड़ देंगे तो जो आप सीखने जा रहे हैं वो अष्टांग योग नहीं, वो विकलांग योग है। संभव नहीं है कि हम इसके बिना ये कर लें। तो इन दसों चीजों को एश्योर करना पड़ेगा। इसके बाद अगला स्टेप है, step number three is called asanam. इसकी परिभाषा है स्थिरम सुखम आसनम। स्थिर और जिसमें शरीर को आनंद आए वही आसन है, स्थिरम सुखम आसनम। तो आसन कैसे करना है? रोज नियमानुसार दीर्घकाल तक शारीरिक और मानसिक प्रक्रियाएं, रोज नियमानुसार दीर्घकाल तक मेंटल एंड फिजिकल एक्टिविटीज को आसन कहा जाता है। It has to be done daily, it has to be done daily. तो कैसे बैठे? बैठने का तरीका देखें। व्हेनेवर you sit, आपकी जो स्पाइनल कॉर्ड है वो पूरी सीधी हो, आपकी नेक, आपका सर और आपका चेस्ट एक लाइन में हो। अगर साइड से देखा जाए तो your neck, chest and हेड, ये एक लाइन में होना चाहिए। आप जब बैठें तो कोशिश कीजिए कि पीछे बिना किसी चीजों को टिके आप बैठें। आप बिना किसी चीज के टिके बैठिए और जब भी आप बैठते हैं तो आपका शरीर का लोड आपके लंग्स और इधर आना चाहिए, पसलियों पे आना चाहिए, आपकी रीढ़ की हड्डी पे वजन नहीं आना चाहिए। इस तरह से बैठना सीखने में हमें कुछ महीने लग सकते हैं, क्योंकि हमारी रीढ़ की हड्डी अभी ऐसी कर्व वाली हो गई है। तो उसका तरीका क्या है, जब भी बैठें रीढ़ की हड्डी के जस्ट नीचे एक पिलो रख के बैठिए। जैसे ही आप बिल्कुल रीढ़ की हड्डी के नीचे पिलो रखेंगे, थोड़ा सा पिलो, आप देखेंगे आपकी रीढ़ की हड्डी स्वतः सीधी हो जाएगी। पिलो का जो कोने का हिस्सा होता है ट्रायंगुलर, उसको रखिए रीढ़ की हड्डी के नीचे, just between your hips and sit on that, you yourself will be straight. धीरे धीरे उसको पीछे करते जाइए, एक महीना, दो महीना, दो तीन महीने में आप देखेंगे कि रीढ़ की हड्डी फिर से सीधी हो जाएगी। इसको बैठना कहा जाता है। दूसरा काम आसन में हम आपको वो बता रहे हैं जो मिनिमम आवश्यकता है। रोज सुबह उठ के अगर संभव है तो जिसको हम कहते हैं नाड़ी शुद्धि, नाक से पानी खींचिए तेज अंदर और गले में लेके आइए, दोनों नाकों से एक कीजिए, नाड़ी शुद्धि। आप इस पे और रिसर्च करें, जब आप ये करना शुरू करेंगे तो आपकी दोनों नोज, दोनों नॉस्ट्रल्स खुले रहेंगे और ये आगे की तैयारी के लिए मदद होगी। क्या करें अब? आप जब ऐसे सीधे बैठे तो आप कल्पना करें, और कल्पना ऐसे शुरू कीजिए, आप अपने पैर की उंगली से शुरू कीजिए, महसूस कीजिए कि आपकी पैर की उंगली पूरी स्वस्थ है। फिर आप देखिए आपका पैर स्वस्थ है, घुटना स्वस्थ है, थाई मसल्स रिलैक्स्ड हैं, कंफर्टेबल हैं। फिर उनको कमर पे लाइए, धीरे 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 शरीर के एक एक हिस्से को महसूस कीजिए कि वो relaxed, completely comfortable and full with energy है। इस पूरी प्रोसेस को कीजिए, ये डेली कीजिए। और जब आप इसको कर लें तो एक सूर्य नमस्कार कीजिए, इससे शरीर फिट रहता है। ये कब करना है? तो ये ब्रह्म मुहूर्त में करना है। ब्रह्म मुहूर्त क्या होता है? तो सुबह चार से आठ और रात को चार और शाम को लगभग चार बजे के बाद, चार से आठ। सो आप देखें तो सुबह चार से आठ और शाम को चार सौ आठ, ये बेस्ट टाइम है करने के लिए। अगर आप साइंस की भाषा में इसको पढ़ना चाहें तो इस समय अल्फा वेव्स चलती हैं पूरे ब्रह्मांड में।
सुबह चार से आठ पूरा ब्रह्मांड में अल्फा वेव्स होती है, which are good for meditation. इसीलिए सबसे बड़े-बड़े जीवन के निर्णय कोशिश कीजिए सुबह चार से आठ लीजिए। लाइफ के बिग डिसीजंस, वो डिसीजंस जो लंबे समय तक आपको प्रभावित करने वाले हैं, सुबह चार से आठ लीजिए, आपको पछतावा नहीं करना पड़ेगा। और सबसे बुरा समय क्या है जीवन के निर्णय लेने का? रात को आठ से चार, ये तामसिक समय है। तो चक्र कैसे चलता है समय का? सुबह चार से आठ सात्विक, सुबह आठ से दोपहर चार बजे तक राजसिक, सूरज उग, उग जाता है, इस समय मेहनत करने का समय है। शाम को चार से आठ फिर से ब्रह्म मुहूर्त है, गोधूली वेला है, संध्या है, ट्वाइलाइट्स है, इस समय आप विचार कीजिए। रात को आठ से सुबह चार, ये समय तामसिक है, इस समय लिया गया निर्णय के गलत होने की संभावना बहुत होती है। तो जीवन में नियम बना लीजिए, सूरज अस्त निर्णय निरस्त। घर वालों को भी समझा दीजिए, किसी भी विवादित बात पर अगर सूरज अस्त हुआ तो उसके बाद चर्चा नहीं करेंगे, अगले दिन सुबह उस पर आगे बात करेंगे और आप देखेंगे अगले दिन सुबह आपका मन तुलनात्मक ज्यादा शांत रहेगा। इसीलिए महाभारत और रामायण जैसे एपिक्स में सूर्यास्त के बाद युद्ध नहीं किया जाता था। आखिरी बात, कहां करें इस आसन को, इस तरह से कहां बैठे? तो आसन के लिए एक डी प्लेस बनाइए। डी प्लेस का मतलब घर की कोई भी एक कोना, कोई भी एक कमरा। उस कमरे में क्या कीजिए, जब भी आप उस कमरे में जाएं तो उस जगह, उस कोने में या उस कमरे में जब भी जाएं हमेशा पॉजिटिव सोचिए, ऑलवेज थिंक पॉजिटिव। और इसको प्रैक्टिस कीजिए लगातार दो तीन महीने। उस कमरे में केवल अच्छा सोचना है। मान लीजिए किसी पे गुस्सा आ रहा है तो उस कमरे से बाहर जाइए, तब गुस्सा करिए। मान लीजिए किसी के बारे में बुरे विचार आ रहे हैं, बाहर जाइए उस कमरे से और वहां बुरे विचार कीजिए। कोई खराब खबर पढ़नी है, बाहर जाइए। जब आप तीन महीने तक लगातार रोज उस कमरे में अच्छा सोचेंगे, आप अपनी स्टडी को ऐसा बना सकते हैं और आप रोज अच्छा सोचेंगे तो धीरे-धीरे उस कमरे में पॉजिटिविटी प्रतिष्ठित हो जाती है। इसी को कहते हैं प्राण प्रतिष्ठा। मंदिरों में इसीलिए इतना हमें सात्विक लगता है क्योंकि वहां पॉजिटिविटी प्रतिष्ठित हो चुकी है। मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारे, गिरजा। अब क्या होगा अगर किसी दिन आप परेशान होंगे और आके आप बैठ जाइए, आपको अच्छा लगने लगेगा उस कमरे में, क्योंकि अब वो कमरा प्रतिष्ठित हो चुका है। आपके परिवार में कुछ बच्चे हैं, उनकी इफिशियंसी पढ़ाई की उस कमरे में आके और बढ़ जाएगी। बस उसी को मंदिर कहते हैं। आप अपनी कुर्सी को प्रतिष्ठित कर सकते हैं। जब उस कुर्सी पे बैठे ऐसा सोचिए। यही वो विक्रमादित्य की वो जो कुर्सी थी, सिंहासन, जिस पे बैठ के राजा को सब समझ में आने लगता था, यही उसका कारण है। जहां आप लगातार अच्छा करेंगे वो जगह सिद्ध हो जाती है। तो हमने आपको बताया आसन कहां, कब, कैसे कैसे करें। तो इसके बाद फिर हम अगले लिम्ब पे जाते हैं। This is fourth, it is called pranayama.
प्राण शब्द का अर्थ है लाइफ फोर्स। ये ऑक्सीजन नहीं है, ये लाइफ फोर्स है। ये वो ऊर्जा है जो हमें अंदर से संचालित करती है। आयाम का मतलब, प्राण मतलब लाइफ फोर्स, आयाम मतलब संयमन। जब मैं मेरे अंदर की लाइफ फोर्स को संयमित करता हूं तो it is called pranayama. And जब मेरे अंदर मेरे अनुसार वो बहती है तो वो मुझे प्राण शक्ति देती है। शक्ति शब्द संस्कृत के शक से बना है। शक का मतलब एबल टू do something, जो आपको कुछ करने की ताकत दे उसी को शक्ति कहते हैं। प्राण शक्ति का अर्थ वो लाइफ फोर्स जो हमें करने की ताकत देता है। अब इसको कुछ ऐसे समझें जैसे हमने पिछली उपासना योग की क्लास में बात की थी। एक बड़ा सा डैम है, पानी इधर उधर भरने की जगह हमने उसको डैम में भर लिया। डैम में जब वो पानी भरा है तो उसमें बहुत सारी पोटेंशियल एनर्जी है। हमने उस पानी को डैम से गिराया, उस पोटेंशियल एनर्जी का भी हमें कुछ विशेष उपयोग नहीं हो रहा था। इधर उधर भटका हुआ पानी पड़ा था, उसका तो और उपयोग नहीं था, कम से कम हमने इकट्ठा किया तो अब वो पोटेंशियल एनर्जी बन गया। पोटेंशियल एनर्जी जो बात बांध में इकट्ठी है, जब हम उसे गिराएंगे, उसको फ्लो देंगे, एक्टिवेट करेंगे, उसमें शक्ति डालेंगे, फोर्स देंगे, तो उसको हमने मैकेनिकल या हम उसे काइनेटिक एनर्जी कहेंगे। वो टरबाइन पे गिर के टरबाइन को मूव करेगी, हम उसे मैकेनिकल एनर्जी कहेंगे। टरबाइन के दोनों तरफ हम ऐसे मैग्नेटिक फोर्स, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक लगाएंगे ताकि उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एनर्जी। उससे बिजली बनाएंगे, उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रिक एनर्जी। उस बिजली को पावर ग्रिड से सप्लाई करेंगे, उसको हम कहेंगे इलेक्ट्रिसिटी। फिर उस इलेक्ट्रिसिटी को हम हमारे घर बुलाएंगे और उस इलेक्ट्रिसिटी से हम अपने ओवन में कोई चीज गर्म करेंगे, माइक्रोवेव में, हम उसे हीट एनर्जी कहेंगे। तो क्या जब हम माइक्रोवेव में कुछ गर्म कर रहे होते हैं तब हमें याद रहता है कि ये गर्मी, ये जो ताप मेरी रोटी मेरी सब्जी का है, ये पानी है उसी डैम का। इतना रूप बदल जाता है। अब इसको हम अपने जीवन में लें। हमारे अंदर जो शक्ति स्टोर्ड होती है डैम की तरह, उसको Kundalini कहा जाता है। कुंड से बना, कुंड मीन्स अ बाउल। आप एक नदी से एक बाउल पानी ले लीजिए और पानी अपने घर ले आइए, तो क्या उस पानी को आप नदी कहेंगे? नहीं, अब आप उसे पानी कहेंगे। उस पानी को वापस नदी में डाल दीजिए, तब आप उसे फिर से नदी कहेंगे। तो जैसे आप बाहर निकालते हो, होता वो वही है, पर अब आप उसका शब्द बदल देते हो। तो Kundalini जो शक्ति है, कुंड की तरह जो हमारे अंदर है, वो है उसी एटर्नल एनर्जी का एक हिस्सा, पर हम उसको Kundalini कहते हैं क्योंकि जितने साधकों ने गहरा तपस किया है, घनघोर तपस किया है, उन सभी साधकों की एक ही ओपिनियन रही है।
जैसे क्रिकेट की एक आर्ट होती है और हम ग्रैंड मास्टर से पूछते हैं कैसे खेला जाए, इसी तरह जो ग्रैंड मास्टर्स हैं मेडिटेशन के, उन सबने कहा कि जब हम गहन तपस में थे तो हमें हमारे स्पाइनल कॉर्ड के जस्ट नीचे एक ट्रायंगुलर साइज आकार में जलती हुई एनर्जी महसूस होती थी। तो जब सभी ने एक ही अनुभव बताया, जब सभी ने बताया यही होता है, तो फिर धीरे-धीरे लोगों को मदद होने लगी। इसी को Kundalini कहते हैं। अब ये तो वो पोटेंशियल एनर्जी हमारे अंदर इकट्ठी है। अब इस पोटेंशियल एनर्जी को काइनेटिक में कन्वर्ट करना है, इसको धक्का देने का काम करता है प्राण। वो जो डैम से पानी गिरता है, क्योंकि वो तो Kundalini हमारी जो एनर्जी है तो मूलाधार में है, बिल्कुल नीचे हमारी गुदा द्वार के पास में है। इसीलिए बच्चों को जब बहुत स्ट्रिक्ट टॉयलेट ट्रेनिंग देते हैं तो बच्चों का पर्सनैलिटी डिसऑर्डर होने की संभावना होती है, क्योंकि गुदा द्वार के पास एनर्जी विग्रह होती है, एनर्जी होती है। इसीलिए काम ऊर्जा इतनी ज्यादा ताकतवर होती है। फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन में 60 टाइम्स ब्लड फ्लो होता है, तब वो प्रजनन कर पाने के लिए सक्षम हो पाता है। 60 टाइम्स, इतनी ताकत, उस हम अपनी ऊर्जा को 60 गुना बढ़ा पाते हैं। सो इतना ताकत वहाँ स्टोर्ड होती है, पर इसको काइनेटिक करने के लिए जिस धक्के की जरूरत पड़ती है, इट इज कॉल्ड प्राण। और जब ये काइनेटिक होती है तो जिस पावर ग्रिड से जाती है, इस पावर ग्रिड को कहा जाता है नाड़ी। नाड़ी शब्द नाड़ से बना, एनर्जी पाथवेज। नाड़ का मतलब खोखला तना, तो दीज आर एनर्जी पाथवेज। अब जब एनर्जी पाथवेज, बहत्तर हजार एनर्जी पाथवेज हैं पूरे शरीर में, 72,000 प्लस, ये जब नीचे से ऊपर तक फैले हुए हैं, ये सारे एनर्जी पाथवेज जब पूरे बॉडी में चलते हैं तो कहीं ना कहीं एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, चौराहे बनते हैं। जब ये चौराहे बनते हैं तो जो सबसे बड़े-बड़े चौराहे होते हैं, बिगेस्ट फोर स्क्वायर्स, उनको चक्र कहा जाता है। और ऐसे सात सबसे बड़े चौराहे पूरे शरीर में बनते हैं। सबसे पहला मूलाधार कहलाता है, दूसरे को स्वाधिष्ठान कहते हैं, तीसरे को मूलाधार बिल्कुल गुदाद्वार के पास, स्वाधिष्ठान हमारे पेट के थोड़े से नीचे, मणिपुर हमारा बेली बटन, इसके ऊपर अनाहत हमारे हार्ट के पास में, इसके ऊपर विशुद्ध गर्दन पे, इसके ऊपर आज्ञा चक्र यहां आंखों के बीच में, उसके ऊपर यहां ब्रह्मरंध्र पे सहस्त्रार। हर जो एनर्जी स्क्वायर है, जो चक्र है, वो हमारे व्यक्तित्व को अलग तरह से प्रभावित करता है। अगर हमारा मूलाधार है, उसका मूल प्रयोजन हमें सिक्योरिटी देना है, वो हमें सिक्योरिटी देता है, ऑब्सेशन करता है। कई लोगों में ओसीडी होता है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर, कई चीजों के लिए सनक होती है, सफाई की सनक, इस चीज की, उस चीज की, ये सब मूलाधार के ब्लॉकेज के कारण होता है, ओसीडी होने लगता है। फिर हम अगर आए थोड़ा स्वाधिष्ठान पे आए, तो जैसा ये हमारे उदर के थोड़े से नीचे होता है, रिलेशनशिप्स, एडिक्शंस, जिनका ये चक्र जागृत होता है वो इंटरपर्सनल रिलेशनशिप में बहुत अच्छे होते हैं, सबका मन जीत लेते हैं, इनको एडिक्शन कभी नहीं होता, पर अगर डिस्टर्ब हो जाए तो ये एडिक्टेड हो जाते हैं। इंटरपर्सनल रिलेशनशिप्स इनके बहुत प्रॉब्लम क्रिएट होते हैं। इसके ऊपर आप आए, इसके ऊपर कम्स इज द मणिपुर चक्र, जो हमारी बेली बटन पे है, तो उसमें belly button is connection, so it is connecting with people, growth and anxiety, ये ग्रोथ के लिए इंपॉर्टेंट होता है। जिनका ये सिद्ध होता है वो बहुत तेजी से ग्रोथ करते हैं, उनको एंजाइटी बहुत कम होती है। अनाहत, हार्ट चक्र, लव एंड अफेक्शन। जब बचपन में कई लोगों के साथ माता-पिता बहुत सख्ती का व्यवहार करते हैं, बच्चा खूब खुश होकर पिताजी के पास आता है, अपने मन की बात कहता है, पिताजी उसको डपट देते हैं, तो उसका अनाहत चक्र बंद हो जाता है, वहां जर्क लगता है, एकदम धक्का लगता है। जब किसी रिश्ते में कोई व्यक्ति धोखा देता है, खट से धक्का लगता है और हार्ट चक्र क्लोज हो जाता है। जब आप किसी को बहुत प्रेम करते हैं और वो व्यक्ति इस दुनिया से चला जाता है, हार्ट चक्र पे धोखा लगता है, धक्का लगता है और व्यक्ति हार्ट चक्र क्लोज कर लेता है। और ऐसा जब हार्ट चक्र क्लोज क्यों होते हैं तो क्या होता है, वो नए रिलेशनशिप के लिए तैयार ही नहीं होता। He does not want to believe people because he feels that people cannot be trusted. They will end up hurting me. अनाहत चक्र, अनाहत शब्द का अर्थ है इंटरनल म्यूजिक। देन कम्स विशुद्ध चक्र, कम्युनिकेशन, इंडिपेंडेंस। जिसका विशुद्ध चक्र एक्टिवेट होता है, वो जब कोई कुछ कहता है तो लोग उसकी बात समझते हैं, मानते हैं। अगर वो राजनेता है, वो पक्का जीतेगा चुनाव, अगर उसने भाषण दिए चुनाव में। उसकी वाणी संयमित होती है, सिद्ध हो जाती है उसकी वाणी, वो किसी को भी कन्विंस कर सकता है, एक्सेप्शनली गुड। उसके words are speeches, words are soldiers and speeches battalions हो जाती है। इसके बाद होता है आज्ञा चक्र, कमांड।
रियलाइजेशन, जिसकी आज्ञा चक्र एक्टिवेट हो जाती है, वो जब किसी को कुछ इंस्ट्रक्शन देता है, व्यक्ति उसको फॉलो करता है। कमांड उसका बहुत जबरदस्त होता है, मेंटल बैलेंस एक्सेप्शनली गुड होता है। एंड फिर होता है सहस्त्रार। सहस्त्रार चक्र समाधि की तरफ हमें ले जाता है, हम सिद्ध हो जाते हैं। बिलोंगिंग और लॉन्गिंग के बीच में बी पे हम आ जाते हैं। तो ये सब होता को कैसे है? इस पोटेंशियल को काइनेटिक एनर्जी में कन्वर्ट करने के फोर्स का नाम है प्राण, और इस टेक्निक का नाम है प्राणायाम। ये किया कैसे जाता है? प्राणायाम में तीन तरह के प्राणायाम होते हैं। अब जरा समझ लें, जैसे ही आप सांस लेते हैं, अगर सांस उथली है, चेस्ट तक की सांस है, तो आप केवल ऑक्सीजन ले रहे हैं। पर अगर आपका बेली बटन ऊपर जा रहा है, जिसको हम कहते हैं पेट ऊपर उठ रहा है जब आप सांस ले रहे हैं, इसका मतलब इतनी गहरी सांस आ रही है। तो लिफ्ट की तरह सोचिए, जब वायर नीचे जाता है तो लिफ्ट ऊपर आती है, जब लिफ्ट नीचे जाती है तो उसका वायर ऊपर जाता है। तो जो हमारी सांस है और प्राण है, ये बिल्कुल उसकी तरह है। जब सांस नीचे जाएगी तो प्राण ऊपर आएगा, पर अगर सांस नीचे नहीं आएगी तो प्राण ऊपर कभी नहीं आएगा। तो जब गहरी आप सांस लेंगे तो प्राण ऊपर की तरफ धक्का मारना चालू करता है। तो तीन तरह के प्राणायाम होते हैं। पहले को कहा जाता है, अच्छा प्राणायाम के पहले तीन चरण समझ लीजिए। सबसे पहले को हम कहते हैं पूरक, इनहेल को कहते हैं पूरक। इसके बाद होता है कुंभक, मतलब बीच में रोकना, इनहेल करके सांस को थोड़ी देर रोक लेना। फिर ब्रीद आउट करना, इसको कहते हैं रेचस। इनहेल, रोकना कुंभक, रेचस इज ब्रीद आउट। और ब्रीद आउट के बाद फिर से सांस लेने से पहले कुछ माइक्रो सेकेंड का जो गैप है उसको शून्यक कहते हैं। चार चीजें, पहला पूरक, कुंभक, रेचस, शून्यक। पूरक सांस लेना, कुंभक उसको रोकना, रेचस एक्सहेल, और बाद में शून्यक। तो इन चारों को किस तरह से करना चाहिए? तो हमारे विद्वान सेंट्स एंड सेजेस ने बताया, यदि आपको सच में धक्का देना है, इस Kundalini को जागृत करना है, इसको लगातार ऊपर तक लेके जाना है ताकि आपकी पर्सनैलिटी डेवलप हो सके, तो फॉर्मूला इज वन टू वन। एक पूरक, दो कुंभक और एक रेचस। पूरक, कुंभक, रेचस, एक दो एक, जैसे परेड सिखाती है, एक दो एक, बिल्कुल ऐसे। अब सुन लीजिए, तो पहला प्राणायाम का तरीका है जिसको कहते हैं अधम। अधम में बारह सेकंड तक आपको सांस लेनी है। Inhale for twelve seconds, hold for twenty four seconds and exhale for twelve seconds. So पूरा कितना हो गया? एक सांस लेने में आपको अड़तालीस सेकंड लगेंगे। आप में से अभी कोई भी व्यक्ति जब करके देखेगा इस सेशन के बाद, तो आप देखेंगे अगर आप चाहें भी सांस लंबी खींचना तो जनरली आम व्यक्ति तीस सेकंड कर पाता है। तीस सेकंड में एक सांस पूरी करता है।
अगर वो ध्यान लगा रहा है तो, अन्यथा तो मनुष्य एक मिनट में बारह बार सांस ले लेता है। पर करना क्या है, साठ सेकंड में, अड़तालीस सेकंड में एक सांस आपकी पूरी होनी चाहिए। अगर हम ये कर पा रहे हैं तो इसको कहते हैं अधम प्राणायाम। अधम। मध्यम प्राणायाम क्या है? चौबीस अड़तालीस चौबीस, इसको जस्ट दुगना कर लीजिए। इसका मतलब एक सांस लेने में आपको डेढ़ मिनट से ज्यादा लगेगा, 1.6 मिनट एक सांस, इसको अधम कहेंगे। और तीसरा कहते हैं उत्तम प्राणायाम, छत्तीस बहत्तर छत्तीस, इसका मतलब एक सांस लेने में लगभग आपको ढाई मिनट लगेगा। जो हमारे ऋषि थे, सेंट्स एंड सेजेस, जिनकी Kundalini जागृत हुई है, जिन्होंने इतने महाकाव्य लिखे हैं, महाग्रंथ लिखे हैं, जिन्होंने वेदों को देखा है, सीयर्स हैं वो, वो ढाई मिनट में एक सांस लेते थे, जितने में हमारे जैसा एक इंसान चालीस सांस ले लेता है। तो उनकी सांसें हमसे चालीस गुना स्लो होती थी, फोर्टी टाइम्स स्लोअर। अब अगर आप देखें तो जो जीव जितना स्लो सांस लेता है उतना लंबा जीता है। कछुआ एक मिनट में पांच बार सांस लेता है, तीन सौ चार सौ साल जीता है, एक मिनट में पांच बार। पर जो हमारे ऋषि थे वो, वो ढाई मिनट में एक सांस लेते थे। अब आप सोच सकते हैं, तो कोई आश्चर्य नहीं कि उनकी उम्र बहुत लंबी होती है। हाथी, हाथी जनरली आठ सांस लेता है एक मिनट में, वो जीता है करीबन एक सौ बीस से एक सौ अस्सी साल, डेढ़ सौ साल। इंसान पंद्रह सांस लेता है, साठ से नब्बे सौ साल तक जी लेता है, ज्यादा से ज्यादा सौ साल तक जी लेता है। घोड़ा छब्बीस सांस लेता है एक मिनट में, चालीस साल जीता है। कुत्ता बत्तीस सांस लेता है, पंद्रह साल में जीता है। जितनी सांसें जितनी जल्दी जल्दी लेंगे उम्र उतनी कम होगी, जितनी गहरी लेंगे उम्र उतनी बढ़ेगी। यही प्राणायाम का तरीका है। अब करना क्या है, देखिए, जब आप गहरी सांस लें अंदर, तो आप जब गहरा इनहेल करें तो कल्पना कीजिए कि प्राण, जब आप गहरा इनहेल करें तो कल्पना कीजिए प्राण ऊपर आ रहे हैं, ठीक। और जब प्राण ऊपर आएंगे तो आपको, जब आप सांस पूरी लेके नीचे जाएं तो आपको कल्पना करनी है कि आपके प्राण ऊपर उठ रहे हैं, कल्पना ही करनी है। Imagine that prana is coming up, और उसके साथ वो जो नीचे मूलाधार में Kundalini है, बिल्कुल सांस गहरी लेके जाइए और बिल्कुल जहां आपका मूलाधार है उधर नीचे लेके जाइए और वहां आप कुंभक लगाइए, सांस रोक लीजिए और ऐसे आपको बोलना है, हम्म, हम्म, इस तरह से हिट करना है उसे। धीरे धीरे आपको मूलाधार में गर्मी लगने लगेगी। ये प्राणायाम का तरीका है, प्रैक्टिस करें। अगला इज Pratyahara. Pratyahara का मतलब आहरण करना, मन का हरण कर लेना।
मन का हरण करना, बाहर की चीजों से मन को हर कर अंदर लगा लेना, इसको Pratyahara कहते हैं। अभी तक हम जो पांच हमारे सेंसेस हैं उन्हीं से जानकारी मिलती है। आप कुछ देखते हैं तो उसके बारे में सोचते हैं, कुछ सुनते हैं तो उसके बारे में सोचते हैं, टेम्परेचर फील होता है तो उसके बारे में सोचते हैं। पांचों जो हमारी इंद्रियां हैं, आंख, नाक, स्किन, मुंह और कान, इनसे खुद को विड्रॉ करना, इसको Pratyahara कहते हैं। External withdrawal from the senses. तो Pratyahara क्या है? It is internal attention. और ध्यान कहां लगाना है? अपने अंदर की किसी चीज पे ध्यान लगाना। तो Pratyahara इज इंटरनल अटेंशन। कैसे करना है हम आपको एक तरीका बता रहे हैं। किसी भी शांत, दो तरीके हम आपको मेथड बता रहे हैं, इससे Pratyahara सिद्ध होता है और आप अपने मन को बहुत शांत कर पाएंगे। क्या कीजिए, किसी भी शांत जगह बैठिए तो अपने आप आपके कान में आवाजें कम पड़ेंगी, बिल्कुल शांत जगह। आंखें बंद कर लीजिए, आंखों के इनपुट्स भी खत्म हो गए, ठीक। अब क्या कीजिए, आप ये कल्पना कीजिए कि आप एक मूवी देखने आए हैं और मूवी का नाम है मेरा मन, और जो जो मन में विचार आ रहे हैं बस उसको देखते जाइए, जैसे एक थिएटर में पर्दे पे आप देखते हैं, बस उन्हें देखते जाइए। जितने विचार आ रहे हैं बस उन्हें देखते रहिए। खूब विचारों को आने दीजिए, ऊट पटांग आने दीजिए, रोना आ रहा है रोने रो, रो लीजिए, हंसी आ रही है हंसी है, पर उसे देखते रहिए। पर मूवी पूरी देखनी है, आपको देखना है आपका मन क्या-क्या दिखा रहा है। आप ये कुछ दिन लगातार कीजिए, आप देखेंगे शुरू में एक हजार पिक्चर दिखाएगा मन, पर कुछ पंद्रह एक दिन बाद ये मूवीज गिर के सौ हो जाएंगी, फिर कुछ दिनों बाद मूवीज गिर के और कम हो जाएंगी, तीन चार ही बचेंगी। अपने आप फिर आप देखेंगे, आप बहुत बहुत देर बैठेंगे और बहुत सारी पिक्चर्स नहीं चलेंगी। ये Pranayama का एक तरीका है, करके देखिए, हमने किया है, बड़ा मजेदार है ये। बिल्कुल सामने एक स्क्रीन बनाइए और देखिए आपका मन क्या कह रहा है। खुद के बारे में अजीब अजीब बातें भी पता पड़ेंगी, बड़ी इंटरेस्टिंग जानकारियां मिलेंगी। ये हो गया Pratyahara का एक तरीका। दूसरा तरीका जो Pratyahara का है उसको कहते हैं निष्पंद भाव। बैठ जाइए आराम से आंख बंद करके। बैठने का तरीका हम आसन में बता चुके हैं। जब आप बैठ जाएं तो अपने कानों को, आंखें तो आप बंद कर चुके हैं, पर कान को बंद करना मुश्किल होता है। तो मान लीजिए आप ऐसी जगह है जहां बड़ा शोर है, शांति की जगह नहीं मिल रही, नौकरी में भी आप परेशान हैं, नौकरी में बहुत शोर है, तो आप वहां निष्पंद भाव कीजिए। क्या कीजिए, आंख बंद कीजिए और जो पहला आवाज आपको सुनाई दे, दूर की कोई भी, जितनी दूर सुन सकते हैं उस आवाज को सुनिए, जितनी दूर आवाज सुनाई दे।
और उसको सुनते रहिए जब तक आपको सुनाई दे रही हो। मान लीजिए दूर एक गाड़ी जा रही है, उस गाड़ी की आवाज सुनते रहिए, उसको फॉलो करते रहिए और उस गाड़ी को छोड़िए जब तक आपकी सुनाई, आपको आवाज आती है। फिर उसके पास की आवाज लीजिए, फिर दूसरी आवाज लीजिए, तीसरी, धीरे धीरे पास की आवाजों पे फोकस करते जाइए। एक आवाज से दूसरी आवाज, दूसरी आवाज से तीसरी आवाज, तीसरी से चौथी, बस आवाज सुनते रहिए। अंततः इतना पास लाइए कि आपको हार्ट बीट तक सुनाई देने लगेगी। हार्ट बीट से पहले हो सकता है आपको कमरे की घड़ी की टिक टिक सुनाई देने लगे। इसको करिए, जहाँ मन इधर उधर भागने लगे दूसरी आवाज पे शिफ्ट हो जाइए। इसको निष्पन्द भाव कहते हैं। इससे आप देखेंगे बहुत समय तक आपने खूब सारी चीजें नहीं सोची, कुछ ही चीज सोची। तो Pratyahara क्या है? Pratyahara का मतलब है बाहर की चीजों को श्रिंक कर देना, जैसे कछुआ अपने हाथ पैर अंदर सिकुड़ लेता है। अब इसके बाद कब करें इस Pratyahara को? तो देखिए, जब आपकी एक लेफ्ट नॉस्ट्रल, जब इससे सांस आ रही हो आपको, तो जनरली ये सोने के लिए अच्छा समय है। Left nostril is good for sleep. जब राइट नॉस्ट्रल से सांस ले रहे हैं आप, इसका मतलब ये काम करने का समय है। और अगर दोनों नॉस्ट्रल से आपको एक साथ सांस आ रही है, तो उठिए और तुरंत चले जाइए Pratyahara करने, सिद्ध हो जाएगा आपसे। जब तो इस समय आप करेंगे तो बेहतर है। अब अगला पॉइंट पे जाते हैं, धारणा। धारणा का मतलब धारित कर लेना। Pratyahara में तो हम बाहर से मन पे आ गए थे, धारणा में क्या करेंगे? मन या शरीर के किसी भी स्थित इस जगह पे अपना पूरा फोकस लगा देंगे, concentration. Pratyahara is internal attention, dharna is concentration. एक बिंदु, एक चीज, किसी भी एक चीज को, कोई भी एक ऑब्जेक्ट, जैसे हमने उपासना योग में देखा शिवलिंग पे, वो भी चलेगा। किसी भी चीज पे आप पूरी तरह से ध्यान लगा दीजिए। जब आप अपना पूरा ध्यान लगा देंगे, आप ऐसा भी कर सकते हैं, शरीर की पूरी पूरी ऊर्जा अपने एक हाथ पे सेंट्रलाइज कीजिए। आप सोचिए मेरा ये अंग, मेरे शरीर का ये जो हाथ है, इसके बारे में लगातार सोचिए और महसूस कीजिए कि पैर से ऊर्जा श्रिंक हो रही है, सारे शरीर की ऊर्जा श्रिंक होती चली जा रही है और सारे शरीर शिथिल पड़ गए हैं और केवल मेरे हाथ में सारी ऊर्जा इकट्ठी हो गई। और धीरे धीरे जब आप इसमें सिद्ध हो जाएँगे तो आपका हाथ वज्र हो जाएगा और आपने अंगद की तरह जहाँ पैर रख दिया उसको कोई उठा नहीं सकता, क्योंकि आपने पूरे शरीर की ऊर्जा श्रिंक करके पैर में डाल दी है। इसी, इसी को जब काम ऊर्जा के रूप में हम देखते हैं तो वहाँ भी इसी तरह से जब पूरा शरीर एक ही जगह कंसंट्रेट करता है तो आनंद की अभू-, अनुभूति होती है। इसी को आप अगर अपने जीवन में लाएँगे तो इसी को धारणा कहा जाता है। लगातार इसको धारित कीजिए। धारणा 12 सेकंड से शुरू कीजिए प्रैक्टिस, 12 सेकंड, और फिर उसको डबल करते जाइए, 12 second, 24 second and keep doubling it. ये इस तरह से आप कर सकते हैं। धारणा के बाद अगली आता है जिसको बोलते हैं ध्यान। जब इसी धारणा को, ध्यान इज मेडिटेशन, इसी धारणा को आप 20 गुना कर सकें तो उसी को ध्यान कहते हैं। धारणा और ध्यान में एकमात्र अंतर इनकी लेंथ है। 20 गुना आप बढ़ा दीजिए तो ये हो गया ध्यान। अगर लगातार किसी विषय पे आप चार मिनट सोचते हैं तो आप समझिए, और कुछ और आपके विचार में नहीं आता, तो आप समझ जाइए आप ध्यान की प्रथम स्तर पे आ गए। ध्यान is twenty times longer than dharna. उस पर आप ध्यान कीजिए। भगवान कृष्ण गीता के छठे अध्याय के छब्बीसवें श्लोक में तीन स्टेप्स बताते हैं ध्यान की। पहला फोकस, कोई भी एक चीज लीजिए उस पर फोकस कीजिए। मूर्ति पे फोकस करना है कीजिए, अंतरात्मा पे करना है कीजिए, जिस पे आपको करना है फोकस कीजिए। और फिर देखते रहिए आप लगातार उसी के बारे में विचार कीजिए। और अगर मन भागे स्टेप टू, तो बी अवेयर कि मेरा मन देखो अब हट गया, कुछ और दिमाग में आ रहा है। बी अवेयर कि दिमाग में कुछ और आ रहा है। Step one is focus, step two is awareness कि मन कहीं और जा रहा है। स्टेप थ्री, उसको फिर से खींच के लाइए। Focus, awareness and bringing it back, focus, awareness, bringing it back. भगवान कृष्ण खुद गीता के चैप्टर के छठे चैप्टर के छब्बीसवें श्लोक में कहते हैं, जब तुम ये बार बार करोगे तो एक जगह ध्यान हो जाएगा। और अगर तुम में ये क्षमता आ गई कि जब चाहे जहाँ ध्यान लगा सकते हो, तो कल्पना करो तुम करियर में ध्यान लगाओ तो कितना आगे जाओगे, तुम पढ़ाई में ध्यान लगाओ तो कितना आगे जाओगे, आप रिश्तों में ध्यान लगाइए तो कितना आगे जाएँगे, आप स्पिरिचुअल जर्नी में ध्यान लगाएँगे तो कितना आगे जाएँगे। कहाँ ध्यान लगा रहे हैं फर्क नहीं पड़ता। हमारी क्षमता अपना अटेंशन यहाँ से हटा के यहाँ लगा पाना इज कॉल्ड मेडिटेशन. लगातार लंबे समय तक दिस कैपेसिटी. अंतिम स्थिति इज कॉल्ड समाधि। सम मतलब टुगेदर, शांत। धी का मतलब होता है माइंड। समाधि का मतलब आ मतलब completely. When mind is complete, सम आधि, सम मींस बैलेंस्ड, आ मींस कंप्लीटली, धी मतलब mind. When my mind is completely balanced, it is called samadhi. धी शब्द होता है, धी का मतलब माइंड, माइंड। इसलिए हम कई मंत्रों में भी आता है धीमहि, धी मतलब माइंड। तो देर आर दो तरह की बीमारियाँ होती हैं धरती पे। एक होती है आधिजा, आधि मतलब माइंड बॉर्न, आधिजा मतलब माइंड बॉर्न प्रॉब्लम, जैसे एग्जाम में कम नंबर आए, करियर अच्छा नहीं चल रहा है, रिलेशनशिप में प्रॉब्लम है, ये सब आधिजा है, यहां है। हर व्यक्ति जिसका करियर अच्छा नहीं चल रहा है सब थोड़ी दुखी होते हैं। हमने पुरुषार्थ में देखा चार अलग अलग तरह के लोग भी होते हैं। सो आधिजा, माइंड बॉर्न प्रॉब्लम्स, हम खुद सोच सोच के खुद के लिए प्रॉब्लम खड़ी करते हैं। वो मेरे बारे में ऐसा तो नहीं सोच रहा होगा, उसने मुझे ऐसा क्यों बोल दिया, उसे ऐसा नहीं बोलना चाहिए था, ये नहीं होना चाहिए था, वो नहीं होना चाहिए, सब आधिजा है। दूसरी प्रॉब्लम्स लाइफ में क्या होती है? They are called अनाधिजा, which are not mind born. आपको घाव लग गया हाथ पे, अब ये माइंड बॉर्न नहीं है, दिख रहा है। तो जो शारीरिक प्रॉब्लम्स हैं they are अनाधिजा, पर majority problems of life are आधिजा। सो जब आधी आती है, माइंड बॉर्न होता है, प्रॉब्लम्स आती है, उसी को कहा जाता है व्याधि। व्यवधान आ गया, किसमें? धी में, माइंड में व्यवधान आ गया। तो अब मेरा मन नहीं लगता कहीं, उसने मुझे फोन क्यों नहीं लगाया, मेरे बिना वो व्यक्ति तो बड़ा खुश है और देखो उसके बिना मेरा कहीं मन नहीं लगता, ये भी मुझे परेशान कर रहा है। This is called व्याधि, व्यवधान आ गया। अब मैं कुछ सोच ही नहीं पा रहा, नौकरी में मन नहीं लग रहा, पढ़ाई में मन नहीं लग रहा, ध्यान में मन नहीं लग रहा, किसी काम में मन नहीं लग रहा, व्याधि हो गई। तो व्याधि का तोड़ क्या है? समाधि। समाधि के ये स्टेप्स हैं। समाधि के लिए क्या करें? तो सबसे अच्छी बात है कुछ नहीं करना है। वो ये बैम्बू लेके जब बैम्बू धावक कूदता है तो एक पॉइंट पे जाके बैम्बू छोड़ देता है, वो छोड़ देने वाला पॉइंट ही ध्यान है। ध्यान के बाद अब प्रयास नहीं करने पड़ते, समाधि होती है, वो फलित होती है, वो स्वतः होती है। और समाधि का रूल है ध्यान से 20 गुना, कम से कम 80 मिनट थॉटलेसनेस इस समाधि। तो अगर आप 80 मिनट तक लगातार थॉटलेस हैं, आपके मन में कोई फ्लक्चुएशन नहीं है, आप बहुत शांत हैं, तो आप समाधि की स्थिति में हैं। और अगर आप 80 मिनट ऐसे बैठ गए तो आपको किसी तरह की नींद की जरूरत नहीं पड़ती, आप बहुत फ्रेश फील करते हैं। और इसी कारण ऐसे कई ऋषि मुनि हैं जो बहुत कम सोए, पर उन्होंने जीवन के सारे शरीर को संतुलित रखा, क्योंकि समाधि में अपने शरीर को बिल्कुल, जिसको योग निद्रा कहते हैं, भगवान विष्णु जिसमें है, वो उसमें चले जाते हैं। शरीर अपना काम करता रहता है और मन शांत हो जाता है, बॉडी अपने आप को हील करती रहती है, सब कुछ चलता है। समाधि, इन तीनों को एक साथ अगर हम बोले, ध्यान, धारणा, ध्यान और समाधि, इसको एक साथ रख दें तो हम कहते हैं संयम कर लिया हमने। संयम का मतलब इन तीनों को एक साथ है। संयम, जिसमें संयम होता है, इसका मतलब धारणा, ध्यान, समाधि वो कर पाता है। रामकृष्ण परमहंस के पास एक व्यक्ति आया, उसने पूछा, when I will be free, मैं कब फ्री होऊंगा? When I will be free. Ramakrishna Paramahansa ने मुस्कुरा के बोला, when I shall cease to be.
जब ये आय सीज हो जाएगा, इसी को हम कहते हैं समाधि। समाधि मोक्ष नहीं है, समाधि वो स्तर है कि अब आप मोक्ष पाने के लिए तैयार हैं। मोक्ष को कैवल्यम कहते हैं। तो स्वामी विवेकानंद ये बताते हैं कि ये एट स्टेप्स अपने जीवन में पालन कीजिए और स्वतः आप देखेंगे कि ये फलित होना आपके अंदर चालू होगा। इससे आपके रिश्ते, आपका प्रोफेशन, आपका मन हर तरह से शांत होगा। And these are principles and practices for a spiritual healthy living. हम इन सबको रिवाइज कर लेते हैं। हमने जो पढ़ा, साधक को यदि अपने साध्य मोक्ष की तरफ जाना है, फ्रीडम फ्रॉम फियर की तरफ जाना है, तो उसके लिए साधना करनी पड़ेगी। साधना में कर्म और उपासना योग के मिश्रण को हम राजयोग कहते हैं, which is more of Upasana yoga and less of karma yoga. Rajyoga इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि it gives completely command, complete command and Raj over our self. Yoga Patanjali Yoga Sutra में योग को परिभाषित करते हैं, योग चित्तस्य वृत्ति निरोधः, चित्त की वृत्तियों के निरोध को ही योग कहते हैं। तो चित्त या मन, उसमें इतनी वृत्तियां क्यों उठती हैं? क्योंकि मन एक बंदर की तरह परिकल्पित किया गया जो बड़ा चंचल होता है, इसलिए मन की पांच स्थितियां होती हैं। एक क्षिप्त होती है विच मीन्स डिस्ट्रक्टिव, दूसरी विक्षिप्त मीन्स डिस्ट्रैक्टेड, तीसरी मूड डिप्रेस्ड और डल, चौथी एकाग्र डिवोटेड टू अ वर्क और ऑब्जेक्ट, एंड लास्ट इज निरुद्ध डिवाइन फोकस, शांत हो जाना। ये जो निरुद्ध स्थिति है, समत्व की स्थिति है, जिसे गीता भी कहती है, यही योग साधना के लिए सर्वश्रेष्ठ है। और इसको साधने के लिए पतंजलि योग सूत्र ने आठ स्टेप्स बताए हैं, एट लिम्स, यम, नियम, आसन, Pranayama, Pratyahara, धारणा, ध्यान और समाधि। जैसे जैसे आप यम से समाधि की तरफ जाएंगे, ओरिएंटेशन एक्सटर्नल से इंटरनल होने लगेगा, कर्म से वर्कलेसनेस की तरफ होने लगेगा, कर्म से उपासना की तरफ होने लगेगा, एफर्ट से एफर्टलेसनेस की तरफ होने लगेगा और बॉडी से ओरिएंटेशन सोल की तरफ जाएगा। तो अब हम एक एक करके समझेंगे। पहला is Yama. Yama means things that we need to avoid, don'ts. जैसे हिंसा वी नीड टू अवॉइड मन वचन कर्म से, असत्य मन वचन कर्म से हमें अवॉइड करना है, अस्तेय का पालन करना है हमें, अब्रह्मचर्य उसको हमें अवॉइड करना है, परिग्रह को हमें अवॉइड करना है। तो इन सब चीजों को हमें अवॉइड करना है, ये यम हो गए।
नियम मतलब जो हमें करना है, dos which we need to follow. शौच, purity मन वचन कर्म की, संतोष, appreciating what we have and striving for better, तप मन वचन कर्म का, Swadhyay शास्त्रों को पढ़ना और ईश्वर प्राणिधान उन पे समर्पित करना। इसके बाद हमने बात की आसन। आसन स्थिरम सुखम आसनम, जिसमें आप स्थिर और सुखी रह सकें। किस तरह से बैठे कि हमारी मेरुदंड बिल्कुल सीधा हो, हमारा जो छाती है, हमारा जो छाती, हमारा गर्दन और हमारा मस्तक एक, एक लाइन में हो, वक्षस्थल, गर्दन और मस्तक एक लाइन में हो, उसको हम कहेंगे कि हम एक सही आसन में हैं। कब लगाया जाए इस तरह के आसन? ब्रह्म मुहूर्त सुबह और शाम को करा जाए। कहाँ किया जाए? एक डीप प्लेस, एक डिवाइन प्लेस बनाई जाए, उस पर किया जाए। इसके बाद आसन के बाद हमने चर्चा की, फिर हम प्राणायाम करें। प्राण वो जो लाइफ फोर्स है, आयाम मतलब उसको संयम करना, और ये जो लाइफ फोर्स है यही हमें शक्ति देता है। शक्ति शक से बना, इसका मतलब समथिंग that activates. हमारे अंदर जहाँ शक्ति स्टोर्ड है उसको Kundalini कहते हैं। कुंड जैसी, वह उसमें जैसे कुंड में कोई शक्ति हो उस प्रकार से जो ट्रायंगुलर फॉर्म में है, मूलाधार में उसको स्टोर रहती है। हमें प्राणायाम इस रूप में करने होते हैं ताकि प्राण जाके उस Kundalini को नीचे से धक्का दे, ताकि वो Kundalini ऊपर उठे और सहस्त्रार तक पहुँचे। इसके लिए हमने सात चक्रों की बात की। ये जो हमारे अंदर ऊर्जा है, हमारे अंदर जो प्राण ऊर्जा है, ये बहत्तर हजार नाड़ियों के माध्यम से मूलाधार से सहस्त्रार तक जाती है। तो ये बारह हजार नाड़ियाँ अलग-अलग जगह क्रॉस होती हैं, इसी उनके इंटरसेक्शन को चक्र कहा जाता है। नाड़ी शब्द नाड़ से बना, मतलब खोखला तना, उसमें से ऊर्जा प्रवाहित होती है। ये सात चक्र, पहला मूलाधार जो हमारी मेरुदंड के बिल्कुल नीचे है, उसके बाद दूसरा जिसको हम स्वाधिष्ठान कहते हैं, हमारे उदर के थोड़ा नीचे, तीसरे को हम मणिपुर कहते हैं चक्र जो हमारी बेली बटन पे है, चौथे को हम अनाहत कहते हैं जो हमारे हार्ट पे है, पांचवे को हम विशुद्ध कहते हैं जो हमारे कंठ पे है, आज्ञा चक्र जो हमारी आँखों के बीच में है, और सहस्त्रार जो ब्रह्मरंध्र पे है। हर चक्र का एक अलग प्रयोजन है और वही प्रयोजन जैसे मूलाधार सिक्योरिटी एंड ऑब्सेशन देता है, जैसे स्वाधिष्ठान रिलेशन एंड एडिक्शन देता है, जैसे मणिपुर ग्रोथ एंड एंजाइटी देता है, अनाहत लव एंड टुगेदरनेस देता है, विशुद्ध कम्युनिकेशन देता है, इंडिपेंडेंस देता है, आज्ञा चक्र कमांड और रियलाइजेशन देता है, और सहस्त्रार divine realisation and state of being देता है। प्राणायाम को हमने बात की, प्राणायाम अधम प्राणायाम होता है, वो मध्यम और उत्तम होता है। ये निर्भर करता है कि पूरक, कुंभक और रेचस का ड्यूरेशन कितना है।
पूरक का मतलब ब्रीद इन, कुंभक का मतलब टू होल्ड एंड रेचस का मतलब टू ब्रीद आउट। इसके आखिरी में जो समय बचता है उसको शून्य कहते हैं, दो सांसों के बीच का समय। जब ये 48 सेकंड का पूरा प्रोसेस होता है इसको हम अधम कहते हैं। 1.2 सेकंड का हो जाए तो उसे मध्यम कहते हैं, और अगर एक सांस 2.4 मिनट की हो जाए तो उसे उत्तम प्राणायाम कहते हैं। जितनी गहरी सांस होगी उतना लंबी आयु होगी। हमने कछुए से इस बात को समझा, उसकी एक मिनट में पांच सांस लेता है और 200-300 साल वो जीता है, 400 साल तक कई बार जीता है। तो हमें इसके लिए साधना कैसी करनी है? गहरी सांस लें, दोनों नॉस्ट्रल से सांस लें और पूरी गहराई तक अंदर लेके जाएं उस सांस को। जब सांस अंदर जाए तो हम कल्पना करें कि प्राण ऊपर जा रहे हैं और सांस को बिल्कुल नीचे तक ले जाकर वहां हम बंध लगाएं और मूलाधार पे जब हम बंध लगाएं, कुंभक के समय बंध लगाएं और इस तरह की आवाज से उस Kundalini को ऊपर उठाने की कोशिश करें। जब ये धीरे धीरे उठने लगेगी तो हमें नीचे गर्म महसूस होने लगेगा, गर्मी की महसूस होने लगेगी मूलाधार में। अब हम इसके बाद जाएंगे Pratyahara. Pratyahara मतलब मन का आहरण करना, सारी इंद्रियों से मन को खींचकर अंदर के किसी वस्तु पे लगाना, अंदर के किसी विचार पे लगाना। इसीलिए Pratyahara मतलब एक्सटर्नल से इंटरनल ओरिएंटेशन करना, बहुत सारे विचारों से लिमिट कर देना। इसके लिए हमने दो प्रक्रियाओं को देखा कि किस तरह आप शांत जगह आंख मूंद करके विचारों की मूवी देखिए, आपका Pratyahara आपको मूवी दिखाएगा। आप शुरू में हजार विचार आ सकते हैं, फिर सौ आएंगे, पांच आएंगे। आप शाक्ति साक्षी भाव से बिना अटैच हुए उन्हें देखते रहिए। धीरे धीरे भाव कम हो जाएंगे, आपका मन शांत होने लगेगा। आप किसी बाहरी प्रतिक्रिया, बाहरी स्टिमुलस पर रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। पर कई बार अगर आपका मन नहीं इसके लिए तैयार हो पा रहा है तो आप निष्पन्द भाव कीजिए। निष्पन्द भाव में आप पहले कान पे जितनी आवाजें सुन रहे हैं उन सब आवाजों के प्रति सचेत होइए, आवाजों को एक के बाद एक बदलते रहिए। जितने समय आप इसको कर सकते हैं, इसको निष्पन्द भाव कहते हैं। धीरे धीरे आप अपने कमरे की आवाजें सुनिए, घड़ी का क्लिक क्लिक सुनिए और अंत में अपने हार्ट बीट को भी सुनिए। धीरे धीरे आप अंतर्मुखी होने लगेंगे। इसी को Pratyahara कहते हैं। जब ये Pratyahara सध जाए, Pratyahara कब करना है? जब आपके दोनों नॉस्ट्रल्स खुले हो। लेफ्ट नॉस्ट्रल खुला हो ये रेस्ट करने का समय है, राइट नॉस्ट्रल खुला हो ये वर्क का समय, दोनों खुल जाएं तो धारणा करने का, तो ये Pratyahara करने के लिए बहुत अच्छा समय है। इसके बाद हम करेंगे धारणा। धारणा का मतलब मन को धारित कर देना। अब हमने बाहर के पांचों सेंसेस को खत्म कर दिया है, अब हम मन पे आ जाएं। किसी भी एक वस्तु, विषय पर मन को धारित कर देने को धारणा कहते हैं। बारह सेकंड आपने धारित कर लिया तो ये धारणा है। आप अपने हाथ पर धारित कीजिए और पूरी शक्ति अपने हाथ में लाइए, पूरे शरीर की शक्ति। आप अपने पैर में धारित कर लीजिए पूरे शरीर की शक्ति। कल्पना कीजिए एक एक करके पैर को पूरी शक्ति ले आइए। यही अंगद के पैर थे, अंगद ने पैर रख दिया, कोई उठा नहीं पाया। धारणा को जब बीस गुना कर देते हैं, दो सौ चालीस सेकंड या चार मिनट, उसी को ध्यान कहते हैं।
ध्यान को अगर आप 20 गुना कर दें, लगभग 80 मिनट, तो उसी को समाधि कहते हैं। तो ध्यान का अर्थ क्या है? ध्यान का अर्थ यह है कि जब हम कंटिन्यूअस अनइंटरप्टेड किसी भी विषय पर फोकस कर पाते हैं, कंप्लीट मेडिटेशन, धारणा कंसंट्रेशन है, पर ध्यान इज कंप्लीट मेडिटेशन, तो उसको ध्यान कहते हैं। भगवान कृष्ण ने गीता के छठे अध्याय के 26वें श्लोक में बताया है कि तीन तर, तीन स्टेप्स हैं। पहले पूरा तरह से आप उस पर मेडिटेट कीजिए, फोकस कीजिए। अगर मन वहां से भटके तो अवेयर होइए, उस मन को वापस लेके आइए और फिर से रीस्टेब्लिश कीजिए, बार बार ये प्रैक्टिस कीजिए, आपका ध्यान सधने लगेगा। अंतिम में समाधि, सम का मतलब टुगेदर या फिर सम स्थित हो जाना, आ का मतलब है कंप्लीटली, धी का मतलब है मन का, मन का शांत हो जाना, समत्वम योग उच्यते, बिल्कुल समत्व में आ जाना। धी मन को भी कहते हैं, मन से आधिजा परेशानी जो मन से उपजी होती है उसी को व्याधि कहते हैं। व्याधि को समाधि तक ले जाने की व्यवस्था को ही योग कहते हैं। और इसीलिए समाधि एब्जॉर्प्शन है, जब आप कंप्लीटली एब्जॉर्ब हो जाते हैं। मेडिटेशन भी नहीं, you are completely absorbed in the subject. जब गायक गीत में खो जाए, खिलाड़ी खेल में खो जाए, इसी को समाधि कहते हैं। धारणा, ध्यान और समाधि को एक साथ को संयम कहते हैं, और यही संयम साधक को साध्य तक पहुंचा देता है। शुक्रिया, थैंक यू।